जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए एमपी के अनुसंधान केंद्र। तो एमपी के अनुसंधान केंद्र के बारे में यहाँ पर हम आपके लिए बताएंगे, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आपको जो है सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं तो उसकी जो पीडीएफ फाइल रहती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। और जो भी MP POLICE या MP_JAIL_PRAHARI परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक क्वेश्चन आंसर होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। एमपी के अनुसंधान केंद्र लेकर आए हैं हम आपके लिए और यहाँ पर आपको हम मैप के माध्यम से भी बताएंगे। तो चलिए आज का अपना जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह यहाँ पर क्या है कि वानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। तो बताइए अगर आपसे आंसर बनता है वानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, भिंड में, रीवा में, छिंदवाड़ा में या जबलपुर में। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर है छिंदवाड़ा, यानी कि विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर होगा छिंदवाड़ा। और देखिए मैप में ये है आपका छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा ये है मैप में, देखिए यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर कि गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। तो गेहूं अनुसंधान केंद्र बताना है, भिंड में, छिंदवाड़ा में या पवारखेड़ा में या जबलपुर में। राइट आंसर क्या होगा, तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी पवारखेड़ा। पवारखेड़ा, अब इसको याद कैसे रखें, तो इसको याद ऐसे भी रख सकते हैं कि गेहूं, जो गेहूं है आप जो इसकी रोटी खाते हैं तो आपके अंदर क्या आती है, पावर आती है। क्या आती है, पावर। तो पावर से क्या हो जाएगा, पवार, पवार खेड़ा। इस प्रकार गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, पवार खेड़ा में। और देखिए ये है होशंगाबाद में, कहाँ पर है, होशंगाबाद में है पवार खेड़ा, जहाँ पर क्या है, गेहूं अनुसंधान केंद्र। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, भिंड में, छिंदवाड़ा में, इंदौर में या जबलपुर में। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, इंदौर। इंदौर आपका विकल्प नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, इंदौर में है। और मैप में देखिए ये है आपका यहाँ पर इंदौर, ये है इंदौर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। तो अंगूर अनुसंधान केंद्र बताना है कहाँ पर स्थित है, भिंड में, छिंदवाड़ा में, रतलाम में या जबलपुर में? अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो आपका राइट आंसर होगा रतलाम। अब रतलाम आपका जो है राइट आंसर होगा। तो अंगूर अनुसंधान केंद्र बताना है तो रतलाम विकल्प नंबर जो सी है यहाँ पर राइट आंसर होगा। इसको याद यहाँ से करते हैं कि घर में जो बच्चे रहते हैं वह अंगूर लाने की क्या करते हैं, रट रट लगा लेते हैं, रट कि अंगूर चाना, हमको तो अंगूर चाहिए, तो क्या लगा लेते हैं, रट लगा लेते हैं। तो रट से क्या हो जाएगा, रतलाम। क्या हो जाएगा, रतलाम। तो अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर होगा, रतलाम। आपका विकल्प नंबर सी इस प्रकार आपका राइट आंसर होगा। और देखिए ये है आपका रतलाम। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि धान अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, भिंड में, छिंदवाड़ा में, जबलपुर में या बड़वानी में? धान अनुसंधान केंद्र, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, तो आपका राइट आंसर है बड़वानी। तो बड़वानी आपका जो है राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी। इसको याद इस प्रकार रख सकते हैं कि धान धान जो होती है बरसात के मौसम में होती है। कब होती है, बरसात के मौसम में होती है। और जब बरसात ज़्यादा होती है तो क्या आती है, बाढ़ आती है। क्या आती है, बाढ़। तो इस प्रकार बाढ़ से क्या हो जाएगा, बड़वानी। और धान अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, बड़वानी। इस प्रकार विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। इस प्रकार भी आप याद रख सकते हैं बड़वानी। और देखिए ये है आपका बड़वानी यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए कि कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। तो कपास बताना है, कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, खरगोन में, बड़वानी में, छिंदवाड़ा में या जबलपुर में? राइट आंसर क्या होगा, आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताएं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है खरगोन। खरगोन यानी कि विकल्प नंबर ए जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। और देखिए ये है आपका यहाँ पर खरगोन, यहाँ पर है खरगोन। अगला क्वेश्चन देखिए कि एमपी में वन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। एमपी में बताना है, एमपी में वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, खरगोन में, छिंदवाड़ा में, बड़वानी में या जबलपुर में? तो क्वेश्चन नंबर सात और सात का राइट आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर डी। विकल्प नंबर डी यानी कि जबलपुर आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। एमपी में वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, जबलपुर में। विकल्प नंबर डी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। और मैप में देख लीजिए, ये है आपका यहाँ पर जबलपुर, यहाँ पर है आपका जो है क्या, वन अनुसंधान केंद्र एमपी का, कहाँ पर, जबलपुर में। अब अगला क्वेश्चन है कि एमपी में गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ और आठ का राइट आंसर क्या होगा, खरगोन, बड़वानी या बोहानी या जबलपुर?
तो गन्ना अनुसंधान केंद्र बताना है, तो राइट आंसर होगा आपका बोहानी नरसिंहपुर, यानी कि विकल्प नंबर आपका बी जो है राइट आंसर होगा यहाँ पर बोहानी। तो देखिए मैप में ये आपका नरसिंहपुर, यहाँ पर है बोहानी, यहाँ पर नरसिंहपुर में। और अगला क्वेश्चन है कि एमपी में दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? एमपी में दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो खरगोन में या अमलाहा, बड़वानी या जबलपुर। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर होगा अमलाहा। अमलाहा आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। अमलाहा जो कहाँ पर है? सीहोर में है। और सीहोर देखिए आप, ये है आपका सीहोर, कहाँ पर? ये है सीहोर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मानव विकास संस्थान स्थित है। मानव विकास संस्थान बताना है यहाँ पर कहाँ पर स्थित है? खरगोन में, छिंदवाड़ा में, बड़वानी में या जबलपुर में। तो मानव विकास संस्थान जो है यह कहाँ पर है? तो राइट आंसर है छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। और देखिए मैप में एक बार फिर से छिंदवाड़ा, ये है यहाँ पर छिंदवाड़ा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? खरगोन में, भोपाल में, बड़वानी में या जबलपुर में। अब यहाँ पर भारतीय वन प्रबंधन संस्थान बताना है, तो कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है कहाँ पर? भोपाल। भोपाल आपका जो है राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। तो यहाँ पर आया कि भारतीय वन प्रबंधन, तो जो वन होते हैं यह कहाँ पर रहते हैं? भू पर रहते हैं कि नहीं? तो भू से क्या हो जाएगा? भोपाल। तो इस प्रकार भोपाल आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो है कहाँ पर है? भोपाल में। और मैप में देखिए ये है आपका भोपाल। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि तुलसी शोध संस्थान स्थित है। तुलसी शोध बताना है, तुलसी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? खरगोन में, चित्रकूट में, बड़वानी में या जबलपुर में। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह का राइट आंसर, तो बारह का राइट आंसर होगा यहाँ पर चित्रकूट। चित्रकूट आपका जो है राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। तुलसी शोध संस्थान स्थित है चित्रकूट में। और देखिए मैप में ये है आपका चित्रकूट, यहाँ पर सतना चित्रकूट यहाँ पर है। और अगला क्वेश्चन देखिए कि भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी एवं प्रबंधन संस्थान स्थित है। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी एवं प्रबंधन संस्थान जो है खरगोन में, चित्रकूट में, ग्वालियर में या जबलपुर में। राइट आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो राइट आंसर है आपका ग्वालियर। ग्वालियर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी। भारतीय सूचना जो प्रौद्योगिकी है वह कहाँ पर है? ग्वालियर में है।
और देखिए ये है आपका ग्वालियर। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि अपराध अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान स्थित है। अपराध अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान जो है यह खरगोन में, सागर में, बड़वानी में या जबलपुर में। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर बताइए कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है सागर में। सागर आपका विकल्प नंबर बी अपराध अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान जो है सागर में है। और सागर जिला को देखिए यहाँ पर मैप में, ये है सागर जिला, देखिए ये है सागर। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान स्थित है कहाँ पर? अमरकंटक, सागर, बड़वानी, जबलपुर। तो ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण जो संस्थान है यह कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है कहाँ पर? अमरकंटक। अमरकंटक विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर होगा। भारत जो ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान स्थित है वह अमरकंटक में है। और देखिए ये है आपका अनूपपुर, जहाँ पर अमरकंटक है। अगला क्वेश्चन की आपदा प्रबंधन संस्थान स्थित है, तो यहाँ पर आपदा प्रबंधन बताना है, अमरकंटक में, सागर में, भोपाल में या जबलपुर में। आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर बताइए। तो सोलह का राइट आंसर होगा भोपाल। भोपाल आपका जो है राइट आंसर होगा। आपदा प्रबंधन संस्थान स्थित है तो भोपाल में। और भोपाल को मैप में देख लीजिए एक बार फिर से, ये है आपका भोपाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर कि अंतर्राष्ट्रीय मक्का और गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय मक्का और गेहूं अनुसंधान केंद्र बताना है। तो यह स्थित है कहाँ पर? कहाँ पर? खमरिया। खमरिया आपका जो है राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर जो डी है राइट आंसर यहाँ पर होगा खमरिया। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये है खमरिया जो है यह जबलपुर के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र स्थित है। राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र अमरकंटक, भोपाल, जबलपुर या खमरिया। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर अठारह का? जबलपुर, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र जो है यह कहाँ पर है? जबलपुर में। और जबलपुर को एक बार और देख लीजिए मैप में, ये है आपका जबलपुर। अगला क्वेश्चन है कि लेजर किरण अनुसंधान केंद्र स्थित है। लेजर किरण ऊर्जा अनुसंधान केंद्र बताना है अमरकंटक में, इंदौर में, खमरिया में या भोपाल में।
राइट आंसर आपका क्या होगा? इंदौर। इंदौर आपका जो है राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। और इंदौर को आप मैप में भी देख लें, ये आपका इंदौर। अगला क्वेश्चन है कि भू उपग्रह अन्वेषण केंद्र स्थित है। भू उपग्रह अन्वेषण केंद्र बताना है, अमरकंटक में, गुना में, भोपाल में या खमरिया में। राइट आंसर होगा गुना। गुना आपका जो है विकल्प नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और गुना को मैप में भी देख लें, ये है आपका गुना। और अगला क्वेश्चन है कि जनजाति अनुसंधान एवं विकास संस्थान स्थित है। जनजाति अनुसंधान एवं विकास संस्थान अमरकंटक में, गुना में, भोपाल में या खमरिया में। तो विकल्प जो क्वेश्चन नंबर 21 है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है, क्या है इसका राइट आंसर? कमेंट में बताना है इसका आंसर। चैलेंज प्रश्न है, आपको इसका आंसर कमेंट में बताना है। और आज की वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आप सर्च करें आईएएस स्टडी ट्रिक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल रहती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।